एक रेलगाड़ी 45 किलोमीटर आवर की गति से तथा दूसरी रेलगाड़ी 10 मीटर सेकंड की दर से चल रही है, दोनों रेलगाड़ी की गतियों का अनुपात क्या है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्रुप डी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए एक रेलगाड़ी 45 किलोमीटर आवर में है और दूसरा रेलगाड़ी 10 मीटर सेकेंड की दर से चल रही है। तो पहले आपको यहाँ ए डिफरेंट देखना है कि पहला रेलगाड़ी किलोमीटर आवर में है और दूसरा रेलगाड़ी मीटर सेकेंड में है, तो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, मीटर सेकेंड को किलोमीटर आवर में बदलना होगा। तो किलोमीटर आवर में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, अठारह बटे पाँच से गुना करते हैं, यानी दस गुना अठारह बटे पाँच, अठारह बटे पाँच मीटर सेकेंड को किलोमीटर बदलने में हम क्या करते हैं, अठारह बटे पाँच से गुना करते हैं। तो पाँच एक पाँच और पाँच दूना कितना हो गया, दस। तो अठारह गुना यदि हम दो करें तो कितना होगा, छत्तीस, यानी कि छत्तीस किलोमीटर आवर हो गया। दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या है, छत्तीस किलोमीटर आवर है, और पहली रेलगाड़ी की चाल क्या है, पैंतालीस किलोमीटर आवर है। तो अब क्या करेंगे, पैंतालीस बटे छत्तीस करेंगे, पैंतालीस बटे छत्तीस करेंगे तो नौ पचे कितना होता है, पैंतालीस, और नौ चौक कितना होता है, छत्तीस, यानी कि पाँच बटे चार हो गया। इसको अनुपात में बदलेंगे तो पाँच अनुपात कितना होगा, चार होगा। पाँच अनुपात कितना होगा, चार होगा। देखिए पाँच अनुपात यहाँ पाँच अनुपात चार बी ऑप्शन में दिया हुआ है, तो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है।